ग्रांतिकारी जैभीम सातियों नौम बुद्धाएं जैसाविदान जैगुर्विदाजजी की जैकांसिराम जैबर सातियों अभी एक दू दिन पहले अपने मेगवाल समाज के राजिस्थान से जितेंदर सिंग मेगवाल की केवल मुचे बड़ी रखने पर बड़ी बेर हमे तो ये एक अभी वीडियो देखिए उसमें भी अपने समाज के पूरे परिवार को बड़ी बेरे में से पीटा गया है तो सातियों ये सिलसिला चल क्या रहा आखिर कब तक हमारे साथ ये अच्ट्यचार ये सोसन हमें मारा जाएगा बताईए और सबसे बड़ी बात है कि मै सातियों अभी एक हो जाओ समय है अभी भी समय है एक उने का वर्ना अलग-अलग पिटो गया अलग-अलग मरो गया इसी वज़े से हम लोग सोम्मार को 22 मार्च को जिला सामली में मानिय जिला दिकारी को ग्यापन सोपने जा रहा है जा रहे है तेहिस मार्च को सारणपुर म और 24 मार्च को जिला मुझा फनेगर में मानिय जिला दिकारी उत्तर प्रदेश सरकार भारत सरकार को ग्यापन सोपने जा रहे हैं सविधानिक तरीके से उसमें जो दोनों मारे भीम सैनिकों की हत्या की गई है उनके हत्यारों को फांशी दिलाने है तो एवं उसके समाज को ह अगर इसके अपन पर सरकार कोई ठोस कदम नहीं उठाती है और उन परिवारों को या उन भाईयों को इंसाफ नहीं मिलता तो नैशनल भीमार्मी सभी बहुजन समाज के संगठनों को लेकर पूरे देश में एक जना अंदुलन होगा जिस तरीके से दो अपरेल भारत बंद और जो मुख्या रोपी है उन लोगों को फांशी पर चड़वाने का काम करें और जो हमारे लोगों पर सोसन अत्यशार बलातकार हुदते जा रहे हैं अब तो खेर हत्याई जादा हो रही है तो ये सरसर गलत है नैशनल भीमार्मी सभी संगठनों को लेकर ये बड़ा जाता हूं भाई अलग लग रहोगे अलग लग गुरुम में रहोगे तो पिटोगे एक जुटता में रहना है अगर अपनी जान प्यारी अपनी मान सम्मान प्यारा है तो ये खोना पड़ेगा अभी भी समय है तुमने मौका गवा दिया 2022 भी तुम्हारे हातों से निकल गय ये मौका है अब फिलाल एक जुट होने का आपस के गिले से के वे खतम करने पड़ेगे जिस तरीके से ये वारदात हो रही है हमारे लोगों को मारा जा रहा है बड़ी बेहरेमिस है ये सरसर गलत है हम सभी भाईयों को एक जुट होना पड़ेगा एक तकी अर समान तकी जब खतम करो और मैं उन समाज के जो भी ठेगतार दलाल उन लोगों से भी निवेदन करता हूं कि भया तुम लोगों की विज़े से हमारे समाज के लोग नाने जा रहे तुम लोगों के वीजे से